Hello to all my dear students, my name is Sumit Rana. बच्चों, आप सभी का हमारे sumit rana bsc classes में बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी हमारे उत्तर प्रदेश राज्य के बच्चे यहाँ पर बीएससी कर रहे हैं और वो बीएससी सेकेंड ईयर क्वालिफाइड करके आ गए हैं, अब बीएससी थर्ड ईयर में आए हैं, तो जाहिर सी बात है बीएससी थर्ड ईयर में आपके दो सेमेस्टर रखे गए, एक तो पांचवा सेमेस्टर है, दूसरा छठा सेमेस्टर है। पांचवें और छठे सेमेस्टर में आपको एक खास बात याद रखना है कि चाहे वो Zoology हो और बॉटनी हो, बॉटनी का सिलेबस हम आगे डिस्कस करेंगे तो उसमें बात करेंगे। अभी हम Zoology की बात कर रहे हैं तो Zoology में आपके 5th सेमेस्टर में बीएससी थर्ड ईयर के पांचवें सेमेस्टर में दो पेपर आपको क्वालिफाइड करने होंगे, यानी कि आपको छह महीने में दो पेपर का एग्जाम देना पड़ेगा। ठीक है, तो आपका सिलेबस क्या है 5th सेमेस्टर का, बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे थे, मैं लाइव क्लासेस ले रहा हूं आजकल बिहार वाले बच्चों के लिए, और यहाँ पर साढ़े आठ बजे जब मैं जुड़ता हूँ तो बहुत सारे बच्चे कमेंट्स करते हैं कि sir please 5th semester start कीजिए Zoology का, बॉटनी का। तो उन्हीं लोगों के लिए और भी सभी बच्चों के लिए यहाँ पर मैं 5th सेमेस्टर का कंप्लीट सिलेबस लेकर के आया हूँ, जिसमें पहले और दूसरे पेपर की मैं बात करूंगा और फिर उसके बाद में आपकी स्टडी स्टार्ट हो जाएगी, एप्लीकेशन के ऊपर भी चालू रहेगी। ठीक है, तो देखते हैं हमारा पांचवा जो सेमेस्टर है उसका क्या सिलेबस है यहाँ पर। तो जितने भी बच्चे यहाँ पर हैं, देखिए प्रोग्राम क्लास जो है वो डिग्री की है। अब पांचवें सेमेस्टर में आप आए हैं, that means BSc third year में आप आए हैं, तो थर्ड ईयर क्वालिफाइड करने के बाद में आपको डिग्री मिलेगी, है ना। अभी तक आप लोगों ने सर्टिफिकेट डिप्लोमा ले लिया है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर से, अब आपको मिलेगी डिग्री। तो डिग्री आप जब जैसे ही थर्ड ईयर क्वालिफाइड करेंगे, थर्ड ईयर क्वालिफाइड करेंगे, that means semester fifth qualified करेंगे और सेमेस्टर सिक्स क्वालिफाइड करेंगे, तब आपके हाथ में एक डिग्री आएगी और आप कहेंगे कि हाँ मैं अब ग्रेजुएट हूं। ठीक है, पुरानी एजुकेशन पॉलिसी में कुछ खामियां थी कि आप बीएससी फर्स्ट ईयर में आया करते थे तो बीच में अगर ड्रॉप हो जाता था, सेकेंड ईयर में आकर के फर्स्ट ईयर का एग्जाम दिया, सेकेंड ईयर में आपने ड्रॉप कर दिया, लेकिन वो मान्य नहीं होता था कि आपने कोई बीएससी वगैरह किया है। लेकिन अभी क्या है, इस नई एजुकेशन पॉलिसी के आधार पर आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और डिग्री दोनों यहाँ पर, तीनों यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी अगर आपने पार्टिसिपेट किया है बीएससी के अंदर। ठीक है, क्रेडिट सिस्टम का भी यहाँ पर पूरा सिस्टम है, मैंने पूरा बताया हुआ है। आप लोगों ने अगर सिलेबस न्यू एजुकेशन पॉलिसी के आधार पर मैंने जो बताया था उसमें पूरा समझाया है बीएससी का, तो आप लोग देख लीजिए। अब यहाँ पर हम लोग अपना सिलेबस देख लेते हैं पांचवें सेमेस्टर का क्या है भाई, है ना। काफी सिंपल सिलेबस है। अभी तक आप लोगों ने फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में बहुत मेहनत करी है, है? अब अलेवेंथ और ट्वेल्थ का मतलब U.P में थोड़ा सा ये गड़बड़ किया गया है। अलेवेंथ और ट्वेल्थ को आप देख रहे हैं कि थर्ड ईयर के फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर में डाल दिया गया है, है ना। और भी एडवांस चीजें यहाँ पर आपको पढ़नी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ अलेवन ट्वेल्थ पढ़ना है। हाँ, इन चीजों को बीएससी फर्स्ट ईयर में हमारी यूनिवर्सिटी रख सकती थी, एमजेपीआरयू, उसने नहीं रखा, कोई बात नहीं। आने वाले टाइम में हो सकता है कि सिलेबस का पैटर्न चेंज किया जाए या इसमें चेंज करने के निर्देश ये अपने लागू करें, क्योंकि ये अपने हिसाब से यूनिवर्सिटी कर सकती है। जैसे हमारे लखनऊ यूनिवर्सिटी में जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं या लखनऊ यूनिवर्सिटी से अफिलेटेड जितनी भी यूनिवर्सिटी या जितने भी कॉलेजेस हैं वहाँ के जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको सिंप्लीफाइड में यही वाला जो मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा ये सब फर्स्ट ईयर में पढ़ना है, है ना, फर्स्ट एंड सेकंड सेमेस्टर में।
तो घबराने की कोई बात है नहीं वैसे, विशेष तौर पर सारे सेमेस्टर लॉन्च कर दिए गए हैं तो आप आसानी से सब कुछ पढ़ सकते हैं। अब देख लेते हैं हम लोग इसमें हमारा जो पेपर है, तो पेपर का जो नाम है बच्चों आपका, यहाँ पर जो पेपर का नाम है वो है diversity of non chordate and economic zoology. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको नॉन कॉर्डेट्स के बारे में तो पढ़ना ही पढ़ना है, इसके साथ साथ जो इकोनॉमिक जूलॉजी है वो भी आपको देखना है। इकोनॉमिक जूलॉजी क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। और इसमें टोटल आठ यूनिट आपको पढ़नी है। कितनी? आठ यूनिट आपको डिस्कस करनी है, पढ़नी है। इसमें मैंने पूरा देख रहे हैं आप, कंपलसरी कोर्स आपका है ये, ये कोर कोर्स है जिसमें चार क्रेडिट आपको मिलेंगे और इससे पहले आप लोग चार चार क्रेडिट लेकर के आए हैं, है ना। और ये कंपलसरी कोर्स है। और यहाँ पर देखिए minimum passing mark as per rules, जो रूल्स दिया गया है इनके आधार पर, उसके आधार पर जो है ना यहाँ पर मिनिमम पासिंग मार्क भी इन्होंने कुछ डिसाइड किया था अपना। और मैक्सिमम मार्क्स जो होंगे इसमें पचहत्तर और पच्चीस, पच्चीस का जो है ना वो प्रैक्टिकल का और पचहत्तर का जो है वो थ्योरी का आपको यहाँ पर मिलेगा। ये सब आपको पता है, बताने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसमें आठ यूनिट है हमारी, वो आठ यूनिट कौन कौन सी है ये हमको पढ़ना है। तो देखिए बच्चों, पहली यूनिट जो यहाँ पर आपकी है उसका नाम है प्रोटोजोआ टू सीलेंट्रेट, यानी कि प्रोटोजोआ से लेकर के सीलेंट्रेट तक जितने भी ऑर्गेनिज्म रखे गए हैं उन सभी को पहली यूनिट में डिस्कस करना है। किसमें डिस्कस करना है? पहली यूनिट में। तो यहाँ आप देखें जो प्रोटोजोआ टू सीलेंट्रेट्स में सबसे पहले हमको प्रोटोजोआ पढ़ना है। प्रोटोजोआ में जो ऑर्गेनिज्म पढ़ना है स्पेशली वो कौन सा पढ़ना है, वो है पैरामीशियम, ठीक है। अब देखिए बहुत सारे ऑर्गेनिज्म को यहाँ से हटा दिया गया। प्रीवियसली अगर हम लोग बात करें या पहले पुरानी एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत जो हमारी हमारा सिलेबस था उसमें पहले पेपर में नॉन कॉर्डेट, दूसरे पेपर में हायर नॉन कॉर्डेट पढ़ना रहता था, तीसरे पेपर में सेल बायोलॉजी जेनेटिक्स पढ़ना रहता था, पेपर वाइज पैटर्न जब था तो वहां पर सारे नॉन कॉर्डेट्स के बारे में डिस्कस करना होता था, ठीक है। अभी आज की डेट में क्या हो गया, न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने क्या किया कि 5th सेमेस्टर में जो नॉन कॉर्डेट्स है उसमें मात्र प्रोटोजोआ के अंदर पैरामीशियम को ही डिस्कस करने के लिए कहा है। इसके अलावा ना मोनोसिस्टिस पढ़ना है, ना यूग्लिना पढ़ना है, ना प्लाज्मोडियम पढ़ना है, कोई भी अदर ऑर्गेनिज्म नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो इसका मॉर्फोलॉजी से लेकर के जो इसका रिप्रोडक्शन है पैरामीशियम का, वहां तक आपको डिस्कस करना है, पहली बात। दूसरा जो यहाँ पर फाइलम रखा गया है वो है पोरीफेरा, ठीक है। प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, ये तीन ऑर्गेनिज्म को या तीन फाइलम्स को पहली यूनिट में कवर करना है। और पोरीफेरा में स्पेशली आपको इसके जनरल करेक्टर, क्लासिफिकेशन है ना, ये सब तो पढ़ना ही पढ़ना है। उसके बाद में इसमें जो एक ऑर्गेनिज्म रखा गया है जिसका नाम है साइकॉन, इसके बारे में आपको पढ़ना है। और साइकॉन में आपको स्पेशली इसका कैनाल सिस्टम बताना रहेगा, ठीक है। इससे क्वेश्चन आपका बनेगा। और भी मैं यहाँ पर साइकॉन से रिलेटेड रिप्रोडक्शन भी इसका पढ़ाऊंगा, डोंट वरी। लेकिन कैनाल सिस्टम जो पेपर बोल रहा है वो आपका इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट यहां पर जो फाइलम रहेगा वो रहेगा सीलेंट्रेटा, ठीक है। सीलेंट्रेटा में आपको स्पेशली ओबिलिया पढ़ना है। क्या पढ़ना है? ओबिलिया। पहले के पेपर में या पहली एजुकेशन पॉलिसी में क्या था, ओबिलिया के साथ साथ हम लोग ऑरेलिया भी डिस्कस करते थे। और इसमें आपको इसका मॉर्फोलॉजी एंड इसका रिप्रोडक्शन, मॉर्फोलॉजी और रिप्रोडक्शन, मॉर्फोलॉजी से लेकर के रिप्रोडक्शन मतलब classification, habit, habitat, external morphology, internal morphology as well as reproduction, यहां तक आपको सीलेंट्रेट्स में और ओबिलिया के बारे में पढ़ना है। इसका रिप्रोडक्शन में स्पेशली इनकी लाइफ साइकिल जो है ना बच्चों, लाइफ साइकिल ये बहुत इंपॉर्टेंट और यही आती है, ठीक। सेकेंड जो यूनिट यहां पर है वो है टीनोफोरा से लेकर के, टीनोफोरा से लेकर के निमेथोहेलमिन्थिस तक, ठीक है। तो टीनोफोरा यानी सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा, टीनोफोरा से लेकर के निमेटोहेलमिन्थिस तक, यानी टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थिस और निमेटोहेलमिन्थिस। टीनोफोरा आपको पता है कि बहुत ही माइनर और छोटा सा फाइलम यहां पर रखा गया है, जिसमें एक स्पेसिफिक ऑर्गन पाया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं बायोल्यूमिनेसेंस। बायोल्यूमिनेसेंस ऑर्गन के पाए जाने के कारण ये रात के समय में या समुद्री ऑर्गेनिज्म जो है, या आप उसमें देखेंगे नीचे की जब गहराई में तल में जाएंगे तो वहां पर कुछ चमकदार ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, ठीक है। कुछ ऐसी भी फिशेज हैं या कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिज्म हैं जिनमें चमक पाई जाती है। जैसे हम लोग फायर फ्लाई की बात करें, जुगनू की बात करें, तो रात के समय में आप देखते हैं चमकता है, और रात में नहीं, वो हर टाइम चमकता है। अगर आप उसको पकड़ के ऐसे देखें ना, अंधेरे में ले जाएं तो चमकना शुरू कर देता है। तो वो चमक जो आ रही है वो एक बायोल्यूमिनेसेंस ऑर्गन होता है जिसके कारण आती है, वही यहां पर समझना है। और वो भी नहीं पढ़ना है स्पेशली इसमें। देखिए सिलेबस ने बोला है कि आपको टीनोफोरा के केवल और केवल salient features, that mean general character के बारे में पढ़ाना है, इसके अलावा और कुछ नहीं। हाँ, मैं क्लासिफिकेशन भी इसका बताऊंगा। अब देखिए यहां पर चौथा फाइलम हो गया, पांचवा फाइलम आपका है प्लेटीहेलमिन्थिस। प्लेटीहेलमिन्थिस में आपको टीनिया सोलियम के बारे में पढ़ना है, इसको टैप वॉर्म कहते हैं, है ना। टीनिया सोलियम का मॉर्फोलॉजी और इसका रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन बोले तो लाइफ साइकिल, ठीक है। उसके बाद में देखिए प्लेटीहेलमिन्थिस के बाद में आपका आता है निमे निमेथेहेलमिन्थिस, ठीक है, या इसको हम लोग बोलते हैं एस्केल एस्केल हेलमिन्थिस, है ना। एस्केहेलमिन्थिस बोलो, निमेथेहेलमिन्थिस बोलो, है ना, तो ये दोनों इसी के नाम है इस फाइलम के। एस्केलमिन्थिस से इसको निमेथेहेलमिन्थिस कहते हैं क्योंकि एस्केरिस रखा जाता था जिस कारण एस्केलमिन्थिस कहते हैं। लेकिन आज की डेट में और भी बहुत सारे निमेटोड्स ऐसे हैं जिनको पैरासाइट के रूप में खोजा गया है, देखा गया है, तो उनको यहाँ पर इंक्लूड किया गया, तो इसका एक नाम बदल दिया गया, एस्केलमिन्थिस से इसको कर दिया गया निमेथेहेलमिन्थिस, ठीक है। तो निमेथेहेलमिन्थिस में आप देखिए यहाँ पर एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड्स के बारे में स्पेशली पढ़ना है, जिसके मॉर्फोलॉजी से लेकर के इसका रिप्रोडक्शन आपको देखना है, that means life cycle ही हमको यहाँ पर पढ़नी है। फिर इसके बाद में एक आपका थर्ड यूनिट यहां पर इंक्लूड किया गया है और ये थर्ड यूनिट है एनिलिडा। और इस एनिलिडा ने अपना एक स्पेसिफिक यूनिट ही बना लिया, यानी कि इतना स्पेसिफिक ये फाइलम है जिसके अंदर जो ऑर्गेनिज्म आपको पढ़ना है ये बहुत ही स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म है और इसने अपनी एक जगह बनाई है यूनिट थर्ड में अकेले। और एनिलिडा में आपको हेरिडोनेरिया के बारे में पढ़ना है, लीच के बारे में पढ़ना है, मतलब स्पेशली यहां पर लीच पढ़ना है, अर्थवार्म हटा दिया गया है। क्या पढ़ना है? लीच, हिरुडिनेरिया, ठीक है, यानी जोंक जिसको कहते हैं। इसकी मॉर्फोलॉजी से लेकर के आपको इसका स्ट्रक्चर यानी और सॉरी रिप्रोडक्शन तक पढ़ना है, राइट। फोर्थ यूनिट की बात करें बच्चों तो फोर्थ यूनिट में एक अलग फाइलम रखा गया है जिसका नाम है आर्थ्रोपोडा। क्या रखा गया है? आर्थ्रोपोडा। और इसने भी अपना एक अलग यूनिट बनाया है अपनी काबिलियत पे, क्योंकि आर्थ्रोपोड्स तो बहुत सारे, इंसेक्ट बहुत सारे हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि पूरे एनिमल किंगडम में, पूरे एनिमल किंगडम में लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है, तो फाइलम आर्थ्रोपोडा, ठीक है, जिसमें इंसेक्ट मोलस्क बहुत सारे रखे गए हैं, सॉरी इंसेक्ट को इंक्लूड किया गया है। तो देखिए आर्थ्रोपोडा में आपको स्पेशली यहाँ पर पैलेमोन यानी प्रॉन, जिसको हम लोग झींगा मछली कहते हैं, है ना, झींगा बहुत सारे लोग उसको खाते भी हैं, है ना, तो झींगा, इसके पैलेमोन के बारे में पढ़ना है और इसमें इसके मॉर्फोलॉजी पढ़ना है, अपेंडेजेस के बारे में पढ़ना है, नर्वस सिस्टम एंड रिप्रोडक्शन, इसका नर्वस सिस्टम भी डिस्कस करना है। स्पेशली देखिए बता दिया गया है, सिलेबस कह रहा है कि आपको ये पढ़ना है, इससे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। तो हमारा आर्थ्रोपोडा भी होता है कंप्लीट। फिफ्थ यूनिट में आपका आता है मोलस्का टू हेमिकॉर्डेटा। अब मोलस्का से लेकर के हेमिकॉर्डेटा, मोलस्का, एकानोडर्मेटा और हेमिकॉर्डेटा, ठीक है, मोलस्का से लेकर के हेमिकॉर्डेट्स तक जितने भी ऑर्गेनिज्म है उनको यहाँ पर डिस्कस करना है। जैसे मोलस्का में आपको पढ़ना है पाइला, ठीक है, पाइला का आपको मॉर्फोलॉजी पढ़ना है, सेल पढ़ना है, मतलब उसके ऊपर जो आवरण पाया जा रहा है उसकी बात हो रही है, शेल के बारे में पढ़ना है, रेस्पिरेट रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ना है, नर्वस सिस्टम के बारे में पढ़ना है और इसका जनन कैसा है, है ना, उसके बारे में पढ़ना है। और एकाइनोडर्मेट्स की हम लोग बात करें तो एकाइनोडर्मेट्स में आपको यहाँ पर पेंटासेरोस, ठीक है, पेंटासेरोस पढ़ना है, इसका morphology and water vascular system पढ़ना है। अच्छा देखिए यहाँ पर हेमिकॉर्डेटा दिया है, एकाइनोडर्मेटा के बाद में हेमिकॉर्डेटा आपका यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, लेकिन खास बात क्या है कि वो यहाँ पर मेंशन नहीं है, ठीक है। तो हो सकता है कि यूनिवर्सिटी ने मेंशन ना किया हो, या हो सकता है सिर्फ इसके सेलिएंट फीचर पूछे जाएं हेमिकॉर्डेट्स के। तो फाइलम जो हेमिकॉर्डेटा है, आपको मैं बता दूं कि जब आप लोग फाइलम कॉर्डेटा पढ़ते थे तो फाइलम कॉर्डेटा को तीन सब फाइलम में डिवाइड किया गया था पहले, ठीक है, जिसमें एक सब फाइलम था हेमिकॉर्डेटा, दूसरा है सिफेलोकॉर्डेटा, तीसरा है आपका बताइए हेमिकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और यूरोकॉर्डेटा। तो जो हेमिकॉर्डेटा था इसमें ये पहले के समय में माना गया था कि भाई नोटोकॉर्ड जैसी संरचना यहाँ पर पाई जा रही है, नोटोकॉर्ड पाई जा रही है, ठीक है, बैलेनोग्लासिस एक ऑर्गेनिज्म यहाँ पर इंक्लूड किया गया उसमें।
तो उसने अपनी एक जगह बनाई थी। बाद में जब एडवांस फॉर्म में इसको आ, हमारे पास में डाटा आया, याद करने का या समझने का, पढ़ने का तरीका आया, ठीक है, तब इसको जब और ज्यादा गहन अध्ययन से देखा गया तो पता चला कि हेमिकॉर्डेट्स में जो ऑर्गेनिज्म रखे गए हैं उनमें नोटोकॉर्ड जैसी संरचना पाई जाती लेकिन नोटोकॉर्ड नहीं होती, तो इसलिए उसको वहां से हटा करके एक अलग फाइलम में इंक्लूड कर दिया, ठीक है। तो एकाइनोडर्मेटा और आप उधर जाएं तो कॉर्डेटा, कॉर्डेटा के सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा, तो एकाइनोडर्मेटा और यूरोकॉर्डेटा के बीच की कनेक्टिंग लिंक माना जाता है फाइलम हेमिकॉर्डेटा, ठीक है। तो हेमिकॉर्डेटा का सेलिएंट फीचर्स और यहां पर मैं देखूंगा बुक में अगर रहेगा तो मैं आपको सेलिएंट फीचर, क्लासिफिकेशन और इसका बैलेनोग्लासस यहाँ पर ऑर्गेनिज्म वो भी पढ़ा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट जो यूनिट आपकी है छठी, जिसमें आपको स्पेशली पढ़ना है वेक्टर एंड पेस्ट के बारे में, ठीक है। अब देखिए थर्ड ईयर का पहले जो बच्चे थर्ड ईयर में इस बार होंगे वो भी अगर देख रहे होंगे तो आप देखिए, आप थर्ड ईयर में वेक्टर पेस्ट है लेकिन उसके साथ साथ पीछे देखिए जितने भी लोअर नॉन कॉर्डेट्स को पढ़ाया गया, ठीक है। तो वेक्टर और पेस्ट में देखिए क्या क्या पढ़ना है इसमें, life cycle and their controls of following pest, जैसे गुंदी बग हो गया है ना, गुंदी बग हो गया, शुगर केन लीफ हॉपर हो गया, रोडेंट्स हो गए, टर्मिट हो गया, मॉस्किटो हो गया, और मॉस्किटो का किस तरीके से कंट्रोल और इन सबका किस तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है वो सब पढ़ना है। तो लाइफ हिस्ट्री पढ़नी है इन सब की, और जो इनसे डैमेज हो रहा है इकोनॉमिकली फॉर्म में हमें आ, हानि हो रही है उसको किस तरीके से हम कंट्रोल कर सकते हैं वो हमको इस यूनिट के अंदर वेक्टर और पेस्ट में पढ़ना है। सातवीं यूनिट में देखिए बच्चों लिखा हुआ है इकोनॉमिक Zoology, है ना। तो इकोनॉमिक Zoology फर्स्ट और आठवीं यूनिट को रख दिया गया इकोनॉमिक Zoology सेकंड। तो इकोनॉमिक Zoology फर्स्ट में आपको एनिमल ब्रीडिंग एंड कल्चर पढ़ना है, ठीक है। एनिमल ब्रीडिंग कैसे हो रहा है, किस तरीके से इनका कल्चर किया जा सकता है, और स्पेशली यहां पर हमको पढ़ना है पिसी कल्चर, है ना। पिसी कल्चर, पिसी मतलब मत्स्य पालन, मछली पालन कैसे होता है, बड़ा डिटेल में आपको यहां पर पढ़ना है। और इकोनॉमिक Zoology सेकेंड में देखिए यहां पर सेरीकल्चर पढ़ना है, कुछ और भी पढ़ना है, सेरीकल्चर, एपीकल्चर, लैक कल्चर और वर्मी कल्चर, वर्मी कल्चर। तो सेरीकल्चर क्या होता है, एपीकल्चर क्या होता है, लैक कल्चर कैसे करते हैं, वर्मी कल्चर कैसे करते हैं, तो इन सभी के बारे में हमको इस पूरे पेपर में लास्ट यूनिट एट में पढ़ना है, ठीक है। तो आप देखें बच्चों, ये हमारा पहला पेपर बनेगा जाकर के, फर्स्ट पेपर आपका ये बनेगा जाकर के, याद रखिएगा। जितने भी हमारे बच्चे थर्ड ईयर में आए हैं, मैं आपको बता दूं, जितने भी थर्ड ईयर में आए हुए हैं बच्चे और इनका Zoology है सब्जेक्ट, तो ये Zoology का पहला पेपर है, फर्स्ट पेपर है आपका। कितना पेपर है? फर्स्ट पेपर है, यानी दो पेपर होंगे आपके छह महीने बाद में, याद रखिएगा। पहला पेपर आपका ये हुआ। इसके बाद में सेकंड पेपर की अगर अपन लोग बात करें तो सेकंड पेपर यहां पर साफ साफ दिया गया है थर्ड ईयर का, मैं लिखे दे रहा हूं।
Third year zoology second paper. जो सेकेंड पेपर आपका बनेगा वो क्या है, है ना, और ये 5th semester का ही पोर्शन है। और इसमें भी आप देखेंगे क्रेडिट आपको 4 मिलने हैं, 75 नंबर का पेपर होगा, 25 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा, है ना। तो यहां पर थर्ड, अ, 5th semester में यानी बीएससी थर्ड ईयर में आपको बहुत मेहनत करना है। और देखिए बच्चों यहां पर जो पेपर बनेगा, पेपर का जो टाइटल होगा वो बनेगा diversity of chordate and comparative anatomy, ठीक है। यानी कि जितने भी कॉर्डेट्स हैं उनके बारे में तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, इसके अलावा इनके बीच की जो कंपैरेटिव एनाटॉमी है वो भी आपको डिस्कस करनी है। और टोटल 8 यूनिट यहां भी पढ़नी है। अच्छा सर, तो इस बार यानी कि ज्यादा मेहनत पड़ेगी? हाँ ज्यादा पड़ेगी। फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में तो मेहनत करके आए हैं, थर्ड ईयर में आपको आराम थोड़ी ना देंगे, थर्ड ईयर में और ज्यादा मेहनत कराएंगे, क्योंकि अब आपकी तो हैबिट पड़ेगी मेहनत करने की, तो और करिए। तो देखिए पहली यूनिट में आपको origin of chordate and hemichordate के बारे में डिस्कस करना है, ठीक है। अ, कॉर्डेट्स का ओरिजिन कैसे हुआ, मतलब बेसिक लेवल पर यहां पर जाना है, और हेमिकॉर्डेट जो सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा है उसका कैसे ओरिजिन हुआ वो समझाना है। तो देखिए इसमें क्या-क्या पढ़ना है, तो ओरिजिन ऑफ कॉर्डेट्स में आपको क्लासिफिकेशन ऑफ फाइलम कॉर्डेटा पढ़ाना है up to classes, up to the classes. और हेमिकॉर्डेटा में आपको यहाँ पर जनरल करेक्टर पढ़ने हैं, है ना, जनरल करेक्टर पढ़ने हैं, classification and detailed study of Balanoglossus. अच्छा देखिए ये हेमिकॉर्डेटा कहाँ गया था, पहले वाले पेपर में था, लेकिन वहां पर इसको इंक्लूड नहीं किया, इसको सेकंड पेपर में डाल दिया। तो सेकंड पेपर में आपको देखिए क्लासिफिकेशन पढ़ना है हेमिकॉर्डेटा का, जनरल करेक्टर पढ़ना है, और इसमें एक बहुत डिटेल्ड स्टडी करनी है ऑर्गेनिज्म की जिसका नाम है बैलेनोग्लॉसस, ठीक है। इसका habit, habitat, external morphology, morphology, anatomy, physiology और डेवलपमेंट किस तरीके से होता है, यानी कंप्लीट एनाटॉमी आपको इसमें पढ़ानी है। Anatomy, digestive system, respiratory system, circulatory system, nervous system, reproductive system, ये सारे सिस्टम आपको बेलेनोग्लासस के पढ़ाने हैं और पढ़ने हैं स्पेशली, ठीक है। नेक्स्ट आपकी जो सेकंड यूनिट सेकंड पेपर की रहेगी वो रहेगी सिफेलोकॉर्डेट एंड यूरोकॉर्डेट। और देखिए कॉर्डेटा का जो दो मेन सब फाइलम है उनको अलग कर दिया, सिफेलोकॉर्डेट और यूरोकॉर्डेट। सिफेलोकॉर्डेट में आपको इसके जनरल करेक्टर, क्लासिफिकेशन और यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म आपको पढ़ाना है या पढ़ना है जिसका नाम है ब्रांकियोस्टोमा, जिसको एम्फीऑक्सिस के नाम से भी जानते हैं। हैबिट, हैबिटेट आपको पढ़ाना है, मॉर्फोलॉजी आपको पढ़ाना है, एनाटॉमी आपको पढ़ाना है, इसका फिजियोलॉजी भी आपको पढ़ाना है, ठीक है। और वहीं आप देखें तो सेकंड जो आपका यहाँ पर सब फाइलम दिया है वो है सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा। और यूरोकॉर्डेटा में एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म रखा गया है जिसका नाम है हर्डमानिया। ये पहले आता है, सिफेलोकॉर्डेटा बाद में आता है, एडवांस फॉर्म में, इवोल्यूशनरी बेसिस पर हम लोग पढ़ेंगे तो दिक्कत नहीं होगी, रहेगा सारा यही, मैं पढ़ाऊंगा आपको, निश्चिंत रहें। तो यहां पर देखिए habit, habitat, morphology, anatomy, physiology and post embryonic development, ये बहुत इंपॉर्टेंट, पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट भी आपको इसमें डिस्कस करना रहेगा सेकेंड पेपर में।
ठीक है। अब ये तो दो यूनिट की बात हो गई। अब थर्ड यूनिट में देखिए क्या पढ़ना है, इसमें पढ़ना है classification and general character of Vertebrata. तो अब देखिए भैया बीएससी थर्ड ईयर के बच्चे यहाँ पर जुड़े होंगे ना, नहीं जुड़े हैं तो जुड़े, बीएससी थर्ड ईयर वाले भी इसका सिलेबस देखें अपना। देखिए सेमेस्टर वाइज का सिलेबस क्या कर दिया गया भैया, पूरा एकदम लोअर नॉन कॉर्डेट से लेकर के हायर नॉन कॉर्डेट एक में ही पढ़ा दिया है ना। और यहाँ पर देखें जो वर्टिब्रेटा है, वर्टिब्रेट्स हैं, है ना, सब फाइलम वर्टिब्रेट जो यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, इसका जनरल कैरेक्टर पढ़ना है, क्लासिफिकेशन पढ़ना है, different classes up to Vertebrata, जैसे पिसीज है ना, क्लास पिसीज हो गया, क्लास एम्फीबिया हो गया, क्लास रेप्टाइल हो गया, क्लास अवीज हो गया, क्लास मेमेलिया हो गया, और इन सभी के ऑर्डर सहित एग्जाम्पल्स को बताना है, पढ़ना है। ठीक। सेकंड यहां पर देखिए आपको जो टॉपिक पढ़ना है वो पढ़ना है poisonous and non poisonous snake and biting mechanism, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपका। रेप्टाइल्स का जब मैं पढ़ाऊंगा, क्लास रेप्टाइल पढ़ाऊंगा, तो उसमें ये टॉपिक मैं कवर करा दूंगा, नॉन पॉइजनस और पॉइजनस स्नेक कौन से होते हैं, इंडिया में कौन कौन से स्नेक पाए जाते हैं, इसके अलावा स्नेक का बाइटिंग मैकेनिज्म कैसे है, बाइटिंग मतलब काटता कैसे स्नेक है, वो मुझे पढ़ाना है। फिर उसके बाद में नियोटेनी एंड पीडोजेनेसिस क्या होता है, ये क्लास एम्फीबिया की बात है। नियोटेनी और पीडोजेनेसिस क्या होता है, नियोटेनी क्या है, पीडोजेनेसिस क्या है, इस पे हम आपको बताएंगे, शॉर्ट नोट आता है लिखने के लिए। फिर आपको यहाँ पर माइग्रेशन इन बर्ड्स, बर्ड्स का माइग्रेशन किस तरीके से हो रहा है, अलग अलग मौसम में आप देख रहे हैं कि इंडिया में डिफरेंट टाइप का मौसम पाया जा रहा है, डिफरेंट डिफरेंट क्षेत्र में, रीजन्स में। तो कुछ ऐसे बर्ड्स होते हैं जो ठंडी जगहों पर ही रहना पसंद करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो गर्म स्थानों पर रहना पसंद करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो बारिश के स्थानों पर रहना पसंद करते हैं। तो जहां पर जैसी कंडीशन आती है वह पक्षी वहीं से माइग्रेट कर जाते हैं दूसरी जगह पर, ठीक है, और फिर वापस आ जाते हैं जब यहाँ ऐसा माहौल आता है, है ना, जब पढ़ाएंगे तब बताएंगे। अच्छा, नेक्स्ट टॉपिक रहेगा डेंटिशन इन मैमल्स। तो मैमल्स में डेंटिशन का जो एक्शन है या डेंटिशन मैमलिया क्लास मैमलिया पढ़ाएंगे तो वहां पर आप आपको डेंटिशन इन मैमल्स भी पढ़ाना है, यानी दांतों की संरचना के बारे में और दांतों का जो अरेंजमेंट है एक्चुअली में वो पढ़ाना है। डिफरेंट ऑर्गेनिज्म है, जैसे हॉर्स हो गया, कैट हो गया, डॉग हो गया, ह्यूमन हो गया, इनका किस तरीके का दांतों का फॉर्मूला होता है, डेंटिशन कैसे होता है, वो सब पढ़ाना है। ये थर्ड यूनिट है। अब आप देखिए बच्चों कि यहां पर सिलेबस कितना ज्यादा ब्रॉड कर दिया है थर्ड ईयर के 5th सेमेस्टर में, तो जाहिर सी बात है इसमें ज्यादा मेहनत लगेगी, ज्यादा पढ़ना पड़ेगा और जल्द से जल्द जुड़ना पड़ेगा। फोर्थ यूनिट आप देखिए बच्चों, यहां पर लिखा हुआ है comparative, comparative anatomy and physiology of vertebrate integumentary system. ठीक है, कंपैरेटिव एनाटॉमी पढ़ना है, फिजियोलॉजी पढ़ना है कुछ वर्टिब्रेट्स का, और इनका इंटेगुमेंट्री सिस्टम भी डिस्कस करना है। ठीक है, यहां पर देखिए अब आप लोगों को दिख रहा होगा, सॉरी। तो फोर्थ में क्या आपको पढ़ना है, फोर्थ यूनिट में comparative anatomy and physiology of Vertebrata, integumentary system भी पढ़ना है। और यहां पर क्या क्या पढ़ना है, देखिए इसका स्ट्रक्चर पढ़ना है, स्ट्रक्चर एंड फंक्शन पढ़ना है, और डेरिवेशंस ऑफ इंटेगुमेंट के बारे में बताना है।
स्केलेटन सिस्टम आपको यहाँ पर डिस्कस करना है, सिर्फ ओवरव्यू देना है of axial and appendicular skeleton system का। जॉ सस्पेंस, सॉरी जॉ सस्पेंसोरियम के बारे में पढ़ना है और आपको विसरल आर्च क्या है इसके बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? विसरल आर्च के बारे में पढ़ना है, राइट। इसके बाद में देखिए फिफ्थ यूनिट जो आपकी आती है वो है डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपर, ठीक है। पहले हम फोर्थ यूनिट में स्केलेटन सिस्टम पढ़ेंगे पूरा, ठीक, फिर पढ़ेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम में देखिए आपको alimentary canal and associated gland और डेंटिशन, यहां पर भी डेंटिशन आपको ह्यूमन का पढ़ना है स्पेशली। एलिमेंट्री कैनाल और associated gland. Alimentary canal mouth से लेकर के माउथ से लेकर के एनस तक पूरा डिटेल में पढ़ना है, कहां कहां पर डाइजेशन होता है। और एसोसिएटेड ग्लैंड लाइक लीवर हो गया, है ना, सेलिवरी ग्लैंड हो गया, लीवर, सेलिवरी ग्लैंड, पैनक्रियाज, है ना, ये सब, ये जितनी भी ग्लैंड्स हैं इनके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा। अच्छा सर, उसके बाद में आपका पांचवी के बाद में यूनिट के बाद में आपकी छठी यूनिट आएगी और इस छठी यूनिट में आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? रेस्पिरेटरी सिस्टम, यानी कि अब देखिए फिजियोलॉजी और एनाटॉमी दोनों आ रहा है, ठीक है। फिजियोलॉजी पढ़ेंगे इसमें और रेस्पिरेटरी सिस्टम में आपको देखिए स्किन के बारे में पढ़ना है, गिल्स के बारे में पढ़ना है, लंग्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है। एयर शैक क्या होते हैं और एसेसरीज रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या क्या पाए जाते हैं, ये डिटेल में आपको समझाना है। फिर सातवीं यूनिट है आपकी सर्कुलेटरी सिस्टम। कौन सी बच्चों? Circulatory system. इसमें आपको जनरल प्लांट ऑफ सर्कुलेशन पढ़ना है, evolution of heart and aortic arch के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो general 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 plan of circulation, किस तरीके से सर्कुलेशन हो रहा है उसका एक जनरल ओवरव्यू आपको देना, बहुत ज्यादा डिटेल में यहाँ पर नहीं पढ़ना है। इवोल्यूशन ऑफ हार्ट, हार्ट का इवोल्यूशन कैसे हुआ है और एओर्टिक आर्च क्या होता है उसको पढ़ना है। और इसी यूनिट में आपको यूरिनोजेनाइटल सिस्टम के बारे में भी पढ़ना है, जिसमें सक्सेशन ऑफ किडनी, ठीक है, इवोल्यूशन ऑफ यूरिनोजेनाइटल डक्ट कैसे हुआ, type of mammalian uteri, type of mammalian uteri क्या क्या है। उसके बाद में नेक्स्ट और लास्ट जो यूनिट आपकी रहेगी वो नर्वस सिस्टम के ऊपर है और सेंस ऑर्गन के ऊपर है। नर्वस सिस्टम में आपको comparative accounts of brain specially पढ़ना है, autonomic nervous system, spinal cord, cranium cranial nerve in mammals, ठीक है। तो मेमल्स में जो क्रेनियल क्रेनियल नर्व्स पाई जा रही हैं उनके बारे में पढ़ना है, स्पाइनल कॉर्ड मतलब वर्टिब्रल कॉलम के बारे में पढ़ना है, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम क्या होता है, है ना, ए एन एस क्या होता है, इसके बारे में पढ़ना है। और सेंस ऑर्गन में आपके क्लासिफिकेशन ऑफ रिसेप्टर्स, रिसेप्टर्स कौन कौन से आपके हैं, स्किन हो गया, ईयर हो गया, आई हो गया, नोज हो गया, तो रिसेप्टर्स पढ़ने हैं। और brief account of visual and ऑडिटोरियल रिसेप्टर इन मैन, ठीक है। विजुअल मतलब आई, विजुअल कहाँ, विजुअल कहने का मतलब किसका हो गया, आई से हो गया, आई के बारे में पढ़ना है। और ऑडिटोरी, ऑडिटोरी रिसेप्टर कहने का मतलब हो गया वोकल कॉर्ड से या फेरिंग से, है ना, वोकल कॉर्ड या फेरिंग्स, इसके बारे में आपको डिस्कस करना है। तो उस तरीके से बेटा आपने ये देखा कि आपका जो कंप्लीट थर्ड ईयर का 5th सेमेस्टर है, ठीक है, जो कंप्लीट थर्ड ईयर का 5th सेमेस्टर है उसका सिलेबस होता है कंप्लीट। तो उस तरीके से बच्चों ये आपका सिलेबस है और बहुत ब्रीफ सिलेबस है, सभी लोग अच्छे से इसको समझ लें। आपका पूरा कंप्लीट जो U.P. के बच्चे हमारे 5वें सेमेस्टर में आए हैं, आपको इसी तरीके का सिलेबस पढ़ना है। चाहे वो आप एमजीपीआर यूनिवर्सिटी से हो, अगर डीडीयू यूनिवर्सिटी से हैं या सीसीएस यूनिवर्सिटी से हैं तो भी अपना सिलेबस देख लें। अगर ये सिलेबस आपका है तो आपके लिए ये क्लास बहुत बहुत बेनिफिशियल रहेगी, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों क्लास में। हालांकि इससे रिलेटेड मैंने बहुत सारी क्लासेस आपकी आपके ही YouTube channel Sumit Rana BSc classes में अपलोड कर रखी हैं, तो अभी तक अगर चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लो यार, बेल आइकन दबा लो, क्योंकि आने वाले टाइम में बहुत सारी क्लासेस यहाँ पर मिलेंगी और सबसे पहले आपको मतलब मिल रही हैं और सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है आ, क्लास मिल जाएगी नोटिफिकेशन के तौर पर, ठीक है। तो क्लास को सब्सक्राइब, चैनल को बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। और हमारा सपोर्ट करें बच्चों, हमारा एप्लीकेशन लोड करें sumit rana bsc classes, और इसकी कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको हमारे एप्लीकेशन के ऊपर ही प्रोवाइड किया जाएगा। जल्दी कोर्स लॉन्च किया जाएगा या कोर्स लॉन्च हो चुका है, आप जाएं और वहां पर विजिट करें और देखें 5th सेमेस्टर कोर्स डाल दिया गया है। जहां पर एग्जाम फोर्थ सेमेस्टर के हो गए वो लोग अपनी प्रिपरेशन के लिए फटाक से 5th सेमेस्टर में अपना एडमिशन ले लें, क्योंकि दो पेपर आपको पढ़ना और छह महीने बाद ही पेपर होना। छह महीने का मतलब है फोर्थ सेमेस्टर वालों के लिए तो बहुत ज्यादा दिक्कत है, फोर्थ सेमेस्टर वालों को तीन चार पांच महीने में ही पेपर हो जाना है, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग जल्दी करें। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।